नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग phase Reversal Zone Plate को डिस्कस करेंगे। देखिए, हमें पता है कि zone plate क्या होता है। zone plate एक्चुअली एक डिवाइस है जिसके हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, फ्रेस्नेल्स हाफ पीरियड जोन्स को रियलाइज कर सकते हैं। या हम लोग ऐसा भी कह सकते हैं कि zone plate एक्चुअली में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एप्लीकेशन है फ्रेस्नेल्स हाफ पीरियड जोन्स का। और ये zone plate दो टाइप्स के होते हैं, नेगेटिव zone plate और पॉजिटिव zone plate, है ना। नेगेटिव zone plate क्या होती है? ये एक ऐसी zone plate है जिसमें जो ऑड नंबर जोन है उसको ब्लैक एंड कर देते हैं हम लोग, और पॉजिटिव zone plate में जो इवेंट नंबर जोन है उसको ब्लैक एंड करते हैं, बाद बाकी ट्रांसपेरेंट रहता है, है ना। अब इससे क्या होता है कि जो इंटेंसिटी हमें मिलता है स्क्रीन पर या फिर जो इमेज पॉइंट है वहां पर जो इंटेंसिटी मिलता है वो बहुत कम होता है, या आप ऐसा कहिए कि वो कम होता है। तो रेलिग ने क्या किया, एक सजेशन दिया। रेलिग एक्चुअली ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पर लिखा हुआ है रेलिग, ठीक है। रेलिग ने क्या किया, एक सजेशन दिया। उन्होंने कहा कि ये जो अल्टरनेट जोन्स हैं जो ब्लैक एंड किया जा रहा है या ब्लॉक किया जा रहा है, जो भी zone plate होता है उसका जो अल्टरनेट जोन्स होता है उसको जो हम लोग ब्लॉक करते हैं ना, ठीक है, नेगेटिव में जैसे ऑड नंबर्ड को क्या करते हैं, ऊपर क्यों कर देते हैं, और इवेंट नंबर जोन्स ट्रांसपेरेंट रहता है, तो उन्हीं की यहाँ पर, तो उन्हीं से रिलेटेड क्या रेलिग ने सजेशन दिया। रेलिग ने क्या कहा कि जो अल्टरनेट जोन्स है जिनको हम लोग ब्लैक एंड कर रहे हैं, अगर हम लोग उनको ब्लैक एंड करने के बजाय या ब्लॉक करने के बजाय हम लोग अगर उसको एक thin film of transparent material, है ना, किसी एक ट्रांसपेरेंट मटेरियल के थिन फिल्म से अगर उसको कोट कर दे, समझ में आ रहा है ना। रेलिग ने क्या कहा कि जो अल्टरनेट जोन्स हैं जिनको ब्लैक एंड किया जा रहा है या ब्लॉक किया जा रहा है, अगर हम लोग उसको ट्रांसपेरेंट मटेरियल के थिन फिल्म से क्या करें, कोट कर दें, तो इससे क्या होता है कि जो थिन फिल्म है वो एक extra additional path difference introduce करवाती है लैम्डा बाई टू का। ये थिन फिल्म क्या करती है, ये थिन फिल्म एक एडिशनल या फिर आप ऐसा कहिए एक extra additional optical path difference introduce करवा देती है लैम्डा बाई टू का। इससे क्या होता है कि जो भी सेकेंडरी वेव्स हमारा zone plate से निकलेंगी, चाहे वो ऑड जोन से हो चाहे वो इवन जोन से हो, वो सारे वेव्स क्या होंगी, सेम फेज में निकलेंगी, है ना, और इमेज पॉइंट तक बिल्कुल सेम फेज में पहुंचेंगी। इससे क्या होता है कि उनका जो एम्पलीट्यूड्स है, जो हमारा वेव्स है सेकेंडरी वेव्स, उनका जो एम्पलीट्यूड्स है वो एम्पलीट्यूड्स उन सबको सपोर्ट करने लगता है, और जो इंटेंसिटी होता है इमेज का, इमेज पॉइंट पर या फिर स्क्रीन पर, वो फोर फोल्ड हो जाता है। जैसा कि आप देख रहे हैं वो फोर फोल्ड हो जाता है, मतलब फोर टाइम्स बढ़ जाता है। इसी तरह के प्लेट्स को हम लोग क्या कहते हैं, phase Reversal Zone Plate कहते हैं। समझ में आ रहा है? देखिए जैसे कि मान लीजिए कि ये एक zone plate है, ठीक है, ये क्या है, एक zone plate है, एक ऐसा zone plate, मान लीजिए कि ये क्या है, नेगेटिव zone plate है, ठीक है। अब ये जो नेगेटिव zone plate है, हमें पता है इसमें जो ऑड नंबर्ड जोन है वो ब्लॉक्ड है। अब इन जोन्स को ब्लॉक करने के बजाय अगर हम लोग इस पर एक कोटिंग कर दें ट्रांसपेरेंट मटेरियल का, जनरली ये जो ट्रांसपेरेंट मटेरियल होता है ये ग्लैटिन का सॉल्यूशन होता है, ग्लैटिन सॉल्यूशन होता है ये जनरली, ठीक है। अगर हम लोग इस ट्रांसपेरेंट मटेरियल का, मतलब ज़्यादातर वेबसाइट्स पे ग्लैटिन ही दिया जाता है, तो इस ट्रांसपेरेंट मटेरियल का क्या करते हैं, उस पर एक थिन कोटिंग कर देते हैं, है ना, थिन फिल्म का कोट कर देते हैं, जिससे क्या होता है कि एक एडिशनल पाथ डिफरेंस इंट्रोड्यूस हो जाता है लैम्डा बाई टू का, है ना। और जो सेकेंडरी वेव्स वहां से निकलेंगी, ठीक है, वो सारे सेकेंडरी वेव्स जो है सेम फेज में, सेम फेज में इमेज पॉइंट या स्क्रीन पर पहुंचेंगे। इससे क्या होगा कि उसका जो इंटेंसिटी होता है वो फोर फोल्ड हो जाता है, क्योंकि जो एम्पलीट्यूड्स है वो एक दूसरे को सपोर्ट करने लग जाती है, सपोर्टिव हो जाती है। इसी तरह के जोन प्लेट्स को क्या कहते हैं, Phase Reversal Zone Plate. और इस phase Reversal Zone Plate को सबसे पहले जो है 1898 में प्रिपेयर किया गया था आर डब्ल्यू वुड के द्वारा। हम लोगों ने लिखा है, देखिए, R W Wood in 1898 prepare such zone plate, है ना। इस तरह का zone plate जो है आर डब्ल्यू वुड ने 1898 में प्रिपेयर किया था। अब उन्होंने प्रिपेयर किया, अब उन्होंने ये प्रिपेयर किया कैसे था ये हमारा मैटर नहीं है ना, हम लोगों को सिर्फ जानना है कि phase Reversal Zone Plate क्या होता है। अब एग्जाम्स में जब आएगा कि एलोबरेट या explain phase reversal zone plate, तो हम लोग इसको लिखेंगे कैसे, ये तो सिर्फ पॉइंट्स है जो हम लोग समझने के लिए लिखे थे, तो इसको आप कुछ ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है, कि Rayleigh suggested that if the alternate zones of a zone plate instead of being blocked are coated with a thin film of some transparent material which introduces an optical path difference of lambda by 2, then the secondary disturbance from all the zones, both odd or even, would reach the image point in the same phase, and so the amplitudes from successive zones will help each other. Consequently, the intensity of the image will be fourfold. Fourfold का मतलब four times, four times intensity increase कर जाएगा। Such zone plates are called phase reversal zone plates. इसका जो है आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है, इसका स्क्रीनशॉट आप ले लीजिए और इसको आप नोटबुक में नोट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए ये हो गया हमारा Phase Reversal Zone Plate. आशा है आपको ये समझ में आया होगा Phase Reversal Zone Plate, ठीक है। देखिए सबसे पहले Phase Reversal Zone Plate को प्रिपेयर आर डब्ल्यू वुड ने किया था, बट इसका सजेशन रेलिंग ने दिया था, ठीक है। तो चलिए आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। और इसके पहले वाले वीडियो में हम लोगों ने कन्वेक्स लेंस और जो zone plate होता है इनके बीच का कंपैरिजन किया था, तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो देखिए, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।